Hello friends, welcome you all on Awaken Brains once again. आप सबका Awaken Brains पे स्वागत है। मैं आपका वेलकम करता हूं with the motto learn any time learn anywhere. आज हम बात करने वाले हैं टॉपर्स टॉक की। टॉपर्स टॉक में मैं लेके आया हूं जिस इंसान ने 76 आउट ऑफ 80 रिटन एग्जाम में क्वेश्चन किए और इक्का दुक्का गलत होने के बाद उनका स्कोर 75 बनता है, ओनली इन रिटन। जी, मैं सिर्फ रिटन की बात कर रहा हूँ। तो उसके अलावा फिर उनके टाइपिंग की क्या स्कोर है, वो सब बात हम इसमें करेंगे। उन्होंने ऑनेस्ट और रियल आंसर्स दिए हैं, इसी के बारे में चर्चा करेंगे। और उसके अलावा अगर आप अभी तक ये सर्च कर रहे हैं कि कट मेरिट क्या होगा, कट ऑफ क्या होगा, ओपन कैटेगरी का क्या होगा, या जिस भी कैटेगरी में आप फॉल कर रहे हैं उसकी आपको टेंशन या फिक्र हो रही है, तो सारी बात मैं इसमें क्लियर करने वाला हूँ। ये वीडियो प्लीज़ आप एंड तक ज़रूर देखिएगा, आपको हेल्प करने ही वाला है, आपको ये काफ़ी इनकरेज भी करेगा, मोटिवेट भी करेगा। तो let's start with this toppers talk 70 out of 80 how real and honest जो है वो रिप्लाई देने के बाद आप लोगों के लिए क्या सजेशन उन्होंने दी हैं, उन्होंने क्या कहा है जो वेट कर रहे हैं कट ऑफ का, उसी पे हम बात करने वाले हैं। तो चलो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे बात करूँगा कि आपको देखना है कि आप किस कैटेगरी में फॉल करते हैं, किस कैटेगरी में फॉल करते हैं वो कैटेगरी आपको ज़रूर देखनी है। उसके अलावा जो है आप अगर कट ऑफ का एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि क्या होगा, उससे पहले मैं आपको रिक्वेस्ट करूं कि आप टोटल नंबर ऑफ पोस्ट जो है वो देखें कितनी है। तो मैंने जो एनालिसिस किया है वो तो 1483 पोस्टें आती हैं। अगर मैं कहीं इनकरेक्ट हूं तो आप प्लीज़ मुझे करेक्ट कीजिएगा। जिन नोटिफिकेशंस का एग्ज़ाम हुआ है, ये बात याद रखना, जूनियर असिस्टेंट के सारे के सारे अभी एग्ज़ाम्स टाइपिंग नहीं हुई है, अभी कुछ बाकी है। तो पहले तो आप टोटल नोटिफिकेशंस जो है वो देखोगे, टोटल नोटिफिकेशंस जो है वो कितनी है, टोटल नोटिफिकेशंस को भी देखना है आपको। तो नोटिफिकेशंस के बाद आपने देखना है आ, उसके बाद की टोटल नंबर ऑफ पोस्ट कितनी है, टोटल नंबर ऑफ पोस्ट जो है वो कितनी है। टोटल नंबर ऑफ पोस्ट देखने के बाद आपने देखना है कि आप किस कैटेगरी में फॉल करते हैं। यूअर कैटेगरी जो है वो इम्पॉर्टेंट होगी। और उसके अलावा आ, एक बात मैं यहाँ पे बता दूं कि तो एक रिक्वेस्ट जो मैंने की है, अगर आप अभी तक आपने Subscribe नहीं किया है चैनल को तो प्लीज़ इसको Subscribe कर लें, Like Share और Comment भी ज़रूर करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी इसको Share करें। तो मैं वापस आता हूँ इसी बात पे जो हम टॉपर स्टॉक कर रहे हैं, 76 आउट ऑफ 80। आप अपने ऐसे कितने फ्रेंड्स को जानते हैं जिन्होंने इस 76 या 70 से अबव स्कोर किया है, ये भी प्लीज़ आप अपने कमेंट बॉक्स में ज़रूर मेंशन करना। उसके अलावा जो आप ये एक्सपेक्टेड कट ऑफ की जो है वो ढूंढ रहे हैं कि क्या होगा कट ऑफ, तो वो डिपेंड करता है पहले कि नंबर ऑफ जो है पोस्टें कितनी हैं, और अभी तक जो मैंने पता किया या जो एनालिसिस है मेरा 1483 पोस्टें निकल के आती हैं। उसके अलावा आपको ये देखना है कि टोटल नंबर ऑफ जो नोटिफिकेशंस हैं अभी तक, वो कितनी नोटिफिकेशंस का एग्ज़ाम जो है हुआ है। वो नोटिफिकेशंस भी मैटर करती हैं। नोटिफिकेशन मैटर करेंगी इसलिए क्योंकि अगर अभी कुछ नोटिफिकेशंस बाकी हैं, जितना मुझे पता चला है अभी 400 के करीब करीब जो है वैकेंसीज अभी उनके एग्ज़ाम नहीं हुए हैं, तो आपके लिए ये भी एक प्लस पॉइंट है। अगर आप यहाँ पे कहीं लैक कर रहे हैं, ऊपर वाला ना ऐसा करे, अगर कर भी रहे हो तो फिर मौका आपके पास है। उसके बाद आपका ये मैटर करता है कि आपने किस किस नोटिफिकेशन में जो है वो अप्लाई किया है। नोटिफिकेशन जो है आपने किस किस नोटिफिकेशन में अप्लाई किया है, तो आप वहीं के लिए जो है वो एलिजिबल है। उसके अलावा जो है मैं बात अगर करूं ये है ऑन एन एवरेज स्कोर की, तो वो अभी तक मुझे जो कंफर्म किया है मैंने अपने फ्रेंड्स से, आसपास से जितने भी मेरे जानकार हैं, ये आ रहा है ऑन एन एवरेज स्कोर 50 से 65 के बीच में। फ्रेंड्स ये कतई ऐसा नहीं है कि सारे लोग जो हैं वो 70 प्लस जो है वो स्कोर करने वाला है, ऐसा तो नहीं है कि आप टेंशन में आ गए। ये बहुत ही रेयर होने वाला है, जो 70 प्लस स्कोर करने वाले बच्चे वो काफ़ी कम होंगे, तो उसको तो आप छोड़ दो। टॉपर्स की लिस्ट क्या बनेगी क्या नहीं बनेगी, जितना मैंने अभी तक कंफर्म किया है तो most of the students are in between 50 to 65, वो आप देख लें। उसके अलावा जो कट मेरिट टॉपर्स के बाद जो स्लॉट्स बनेंगे वो भी है। उसके अलावा टॉपर्स के स्लॉट्स के अलावा जो है जो नीचे वाला मेरिट जाएगा वो आप उसमें एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अगर ऑन एन एवरेज स्कोर आपका है तो कोई टेंशन और घबराने वाली बात नहीं। अगर बिल्कुल ही कम है तो उसके लिए भी इलाज है कि सॉरी नोटिफिकेशंस अभी कुछ बाकी हैं जिनका एग्ज़ाम अभी नहीं हुआ है। मैंने जो पता किया है मेरी सोर्सेज के अकॉर्डिंगली 400 के करीब करीब पोस्टें अभी जो है वो बाकी हैं जिनके एग्ज़ाम होने ही हैं, तो आप इसकी भी टेंशन नहीं ले सकते हैं, इसकी टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं कि अब क्या होगा। उसके अलावा मैं आपको बता दूं कि टाइपिंग का स्कोर भी मैटर करेगा, टाइपिंग का स्कोर मैटर करेगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। एक एक डेसिमल से बच्चा जो है बाहर और अंदर आता जाता है, तो ये आप ज़रूर मान के रखें। अगर आपके स्कोर टाइपिंग में है 10, 12, 12, 14, 15, 16 आउट ऑफ 20 में से 20 मैं नहीं समझता कि किसी का स्कोर होगा, बहुत ही कम होगा या ऐसा रेयर ही होगा। लेकिन आपको टाइपिंग का भी ध्यान रखना है कि टाइपिंग का स्कोर भी जो है वो एडिट होगा, यहाँ पे ऐड होगा, तो टाइपिंग भी मैटर करती है, टाइपिंग का स्कोर भी मैटर करता है।
उसके अलावा आपको देखना है कि फाइनल सिलेक्शन लिस्ट जो है वो रिटर्न प्लस रिटर्न प्लस टाइपिंग का स्कोर जो है वो फाइनल स्कोर होगा। तो आप क्यों घबरा रहे हैं रिटर्न को लेकर? आपको देखना है रिटर्न प्लस टाइपिंग, क्योंकि टाइपिंग भी इंपॉर्टेंट है, टाइपिंग को आप छोड़ नहीं सकते। तो टाइपिंग का स्कोर रिटर्न के साथ मैच करके प्लस करके फिर फाइनल लिस्ट जो है वो तैयार होगी। फाइनल लिस्ट जो है वो ऐसे ही नहीं तैयार होगी। फाइनल लिस्ट बनाने के लिए आपको पता है कि टाइपिंग प्लस रिटर्न का स्कोर आना वो जो है ज़रूरी है, दोनों का स्कोर मैच करना, और वाइवा तो है ही नहीं, तो इसका मतलब रिटर्न होगा प्लस टाइपिंग का स्कोर होगा, फिर फाइनल लिस्ट बनेगी। तो उस फाइनल लिस्ट में अगर आपके टाइपिंग के 18 मार्क्स हैं, रिटर्न के 50 मार्क्स हैं, तो सोचो आपका मेरिट कहाँ जा रहा है। अगर रिटर्न के 56 मार्क्स हैं, टाइपिंग के यहाँ 15 मार्क्स हैं, तो कहाँ जा रहा है? तो सारी चीज़ें आपको एनालिसिस करनी ही होंगी। उसके अलावा मैं यहाँ बात कर रहा था कि टॉपर क्या कह रहा है, वो ये कह रहा है कि 76 जो सर मेरा स्कोर बन रहा है, मैंने ये जो है रैंक आईक्यू करके एक वेबसाइट आती है, वो आपको भी शायद पता होगा, वहाँ डाला तो वहाँ मेरा स्कोर जो है वो फिफ्थ रैंक बता रहा है, फिफ्थ से सिक्स्थ रैंक बता रहा है। तो इसका मतलब इससे भी ऊपर अभी स्कोर है बच्चों का। हाँ, यहाँ मैं आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए एक बात बता दूँ कि ये जो मैं बात कर रहा हूँ, जिस बंदे ने 76 जो है ठीक किए हैं, 75 मार्क्स ले रहा है, वो जम्मू प्रोविंस से है, जम्मू प्रोविंस से वो बंदा है, और श्रीनगर से कितने टॉपर्स हैं ये अभी तक क्लियर नहीं है। उसके अलावा मैं बात करूं उसके, उससे जब मैंने बात की तो आ, वो जो है रिटन एग्ज़ाम में उसने कहा कि बहुत ही कम ऐसे बच्चे होंगे जिनका 70 से 80 के बीच में स्कोर है। ये हमें खुद भी पता नहीं था कि हम इतना अच्छा स्कोर करेंगे, वो एग्ज़ाम देने के बाद भी पता नहीं था उनको, जब आंसर की आई है उसके बाद इनको पता चला है कि हमारा स्कोर इतना अच्छा हुआ है। तो ये किसी को पता नहीं होता। उसके अलावा उन्होंने कहा कि मैंने जो एनालिसिस किया, आ, मैंने जब उस उनके बारे में मतलब उनसे बात की तो उन्होंने कहा आ, कि सबसे पहले मैं बात करूंगा दोबारा से इंग्लिश के अंदर, इंग्लिश के अंदर उनका 1920 में से रहा, ठीक है। उसके बाद उनका जर्नल अवेयरनेस में जो special reference with J and K था उसमें 20 आउट ऑफ 20 रहा स्कोर उनका। उसके बाद अच्छा मैथमेटिकल न्यूमेरिकल रीजनिंग में उनका न्यूमेरिकल रीजनिंग में और रीजनिंग में उनका स्कोर रहा जो है वो 19 आउट ऑफ 20 रहा, ठीक है। उसके अलावा उनका कंप्यूटर में जो है स्कोर रहा, कंप्यूटर में उनका 18 आउट ऑफ 20 रहा। तो यहाँ देख सकते हैं आपका स्कोर कार्ड जो 76 जिस बंदे ने लिए हैं, इंग्लिश में 19, जनरल अवेयरनेस अवेयरनेस में 20, न्यूमेरिकल रीजनिंग में 19 और कंप्यूटर साइंस में 18। तो ये ऑब्वियसली फिर होना ही था कि उनका स्कोर इतना अच्छा होगा। जब मैंने उनसे बात की कि बुक्स क्या पढ़ी भाई साहब, आपने बुक्स बता दो, तो उन्होंने कहा बुक्स जो सारी मार्केट में अवेलेबल थी उन्हीं बुक्स में मैंने पढ़ा, कुछ स्पेशल मैंने नहीं पढ़ा। उसके अलावा मैंने डेली रूटीन जो है वो फॉलो की, स्टडी की। उसके अलावा लेक्चर वीडियोस कुछ देखे थे जो मुझे समझने होते थे। उसके अलावा मैंने अपने नोट्स प्रिपेयर किए थे। बस कुछ खास ऐसा नहीं है जो आप नहीं कर पाते या नहीं कर सकते हो। तो उसके अलावा उसने कहा कि एमसीक्यूज़ की प्रैक्टिस जो है वो भी मैंने की। तो ये वही बातें हैं जो टॉपर को टॉपर बनाता है, उसमें कोई ख़ास और यूनिक बात नहीं होती, बस कुछ चीज़ें जो है वो उस पर अड़ा रहता है। जैसे बुक्स तो पढ़ी तो लिमिटेड रिसोर्सेज यूज़ की, डेली रूटीन थी स्टडी की, लेक्चर वीडियोस देखे, नोट्स बनाए, प्रैक्टिस एमसीक्यूज़ किए, तो ये सारी बातें उन्होंने कही। अपार्ट फ्रॉम दिस <clears throat> अब आपके लिए जो यहाँ पे एक सलाह है वो ये है कि अगर आपका स्कोर जो है आ, मान के चलो मैं ऑन एन एवरेज कह रहा हूँ पचास से साठ के बीच में है, या कोई भी स्लॉट ले लो, मैं स्टार्ट करूँगा फोर्ट, अगर आपका स्कोर जो है वो है फोर्टी से फिफ्टी के बीच में, <clears throat> मैं यहाँ पे बात करूँ स्कोर्स की, अगर आपका फिफ्टी से सिक्सटी के बीच में है, अगर आपका सिक्सटी से सेवेंटी के बीच में है, तो यहाँ ये देख सकते हैं ये लास्ट वाला स्लॉट तो मैं कहूँगा बहुत ही रेयर है, रेयर है, ये रिटर्न के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बोल रहा हूँ। तो आपको फोकस करना, अगर आप इन दो स्लॉट्स में हैं तो फिर आपकी कैटेगरी क्या है, आपने कितनी नोटिफिकेशन के लिए अप्लाई किया है, आपके टाइपिंग टेस्ट में कितने मार्क्स हैं, उन सबको जोड़ने के बाद अपना स्कोर आप डिसाइड करेंगे। उसके बाद आप अपना जो है आ, मैं कहूँगा कि ऑफिशियल रिजल्ट के लिए वेट करेंगे और जो भी प्रेडिक्शंस दी जा रही हैं, इसका कट ये होगा, इस कैटेगरी का ये होगा। आपको एक बात और बता दूं, रात को भी मैंने जो वीडियो अपलोड किया था कि आपको कैटेगरीज के हिसाब से भी पोस्टें देखनी है वहाँ पे कि पोस्टें कितनी कितनी है, वो पोस्टें भी मैटर करेगा। उसके अलावा एससी है, एसटी है, पहाड़ी स्पीकिंग पीपल है, और उसके अलावा अगर मैं यहाँ पे कोई याद नहीं कर रहा हूँ, हाँ एएलसी है, आईबी है, ये चीज़ें जो है ये आपको देखनी होंगी, या इन कैटेगरीज को देखने के बाद अपना स्लॉट, इन कैटेगरीज में आप किस कैटेगरी में फॉल करते हैं, उस कैटेगरी में रिटन एग्जाम में किन बच्चों ने कितना स्कोर किया है, टाइपिंग में कितना स्कोर किया है, दोनों का टाइपिंग और रिटन मिलाकर कितना होगा। तो ये सारी जो परेशानियां हैं, सारी जो मुश्किलें हैं, या सारा जो आप पैनिक हो रहे हैं, इसमें मैं एक ही रिक्वेस्ट करूंगा, आप वेट करो। अपना स्कोर आपको पता है, रिटर्न का पता है, टाइपिंग का पता है, अपनी कैटेगरी आपको पता है, किस पोस्ट के लिए अप्लाई किया ये पता है, कहाँ पे कौन सी नोटिफिकेशन के लिए अप्लाई किया है, क्या सभी ऑप्शंस आपने टिक किए हैं, क्या नहीं किए, ये सारी बातें आपको पता है। तो कोई भी इंस्टीट्यूट वाला, कोई भी वीडियो बनाने वाला आपको नहीं कह सकता कि डायरेक्टली इतना कट है, इतना कट है, क्योंकि आपको एक बात और बता दूं कि 14,000 बच्चों ने एग्ज़ाम दिया है, ये JKSSB ने क्लियर किया, तो कोई 14,000 में 14,000 से तो बात नहीं कर सकता।
किसी ने इन बच्चों से बात नहीं की होगी। ऑन एन एवरेज क्या कर रहा है कोई 40 से 50 बच्चों के बीच में अगर किसी की बात भी हो रही है, 100 से 200 के बीच में भी बात हो रही है, भाई अगर 200 से 500 बच्चों के बीच में भी बात हो रही है, फिर भी 50% से ज़्यादा बच्चे ऐसे हैं जो आउट ऑफ रीच हैं, जिनका कोई पता नहीं वो किस इलाके हैं से, किस डिस्ट्रिक्ट से हैं, किस पोस्ट के लिए अप्लाई किया, किस कैटेगरी के लिए। ये सारी क्लियरिटी जो है ये सिर्फ और सिर्फ आपको एक ही इंस्टीट्यूशन दे सकता है, वो है JKSSB का फाइनल कंसोलिडेशन लिस्ट जब बनेगी और टोटल स्कोर जो है वो सबका आएगा, तो तब जाकर जो है वो सारी क्लियरिटी होगी। वो टोटल स्कोर की एक लिस्ट जो है वो आएगी, उसके बाद ही आप अपने आप को देख पाओगे कि एक्चुअल और रियल इमेज क्या है। तो इन शॉर्ट मैं आप सबसे ये रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि जो टॉपर्स हैं वो भी जो है ये इनको नहीं पता था कि हम इतना स्कोर करेंगे। तो 76 अपान 80 वाले की बात जो मैं कर रहा था, मैं यही कर रहा था कि उसने भी कहा कि जो बुक्स मैंने फॉलो की वो सारे बच्चे फॉलो करते हैं, डेली रूटीन स्टडी की मेरी भी वही थी जो बाकी बच्चों की थी, लेक्चर वीडियोज़ मैंने देखे, नोट्स भी मैंने पढ़े बनाए, प्रैक्टिस एमसीक्यूज़ भी किए, but I was not expecting this much score. तो ये ऑनेस्टली उनने बताया है कि होप जो है वो लूज़ नहीं करनी, क्योंकि मुझे भी 3 साल लगे हैं इस पॉइंट तक पहुंचने में। उसके अलावा उसने ये भी कहा कि अभी और नोटिफिकेशन जिनके एग्ज़ाम अभी नहीं हुए हैं, बच्चों को चाहिए कि उस पर फोकस करें जिनका स्कोर कम है, और जो बच्चे परेशान हो रहे हैं उनको यहाँ पे अलग-अलग एक्सपेक्टेशंस जो है दी जा रही हैं, उनको ये बताया जा रहा है कि आपका भी जो है सिलेक्शन नहीं होगा या आपका स्कोर बहुत कम है, इतना कट जाएगा उतना कट जाएगा। कोई किसी से पूछ के नहीं आएगा, मैंने नहीं आया है। मैंने ये बोला आपको कि 14,000 पोस्टें हैं, 14,000 बच्चों ने एग्ज़ाम दिया है, सॉरी, तो 14,000 बच्चों से किसी ने बात नहीं की है। आप उन 14,000 में से एक हैं। 10 से बात हो सकती है, 100 से बात हो सकती है, 200 से बात हो सकती है, 400 से बात हो सकती है। 14,000 के 14,000 बच्चे कहीं एक ग्राउंड में या एक प्लेटफॉर्म पे नहीं बैठे हैं जहां वो सारे लोग अपने हर एक परेशान है इस वक्त। और परेशानी में मैं ये आपको सजेस्ट कर रहा हूँ कि आप परेशान ना हो, आपको जो बताया जा रहा है आप उन बातों को छोड़ दो। कट ऑफ क्या जाता है क्या नहीं, आपने एग्ज़ाम दिया, आपने टाइपिंग क्लियर की, आपने रिटन एग्जाम दिया, बस वेट करो। जैसे JKSSB क्या वेट करते हो आप रिजल्ट का, एडमिट कार्ड का, नोटिफिकेशन का, वैसे ही इस पे भी वेट करो। जो ऑफिशियल रिजल्ट आएगा वो आपको अपनी इमेज क्लियर बता देगा। बाकी ये इंस्टीट्यूट्स जो बता रहे हैं, वीडियोस जो चढ़ा रहे हैं, अपना ही कहीं से स्कोर उठा के लाया, कोई पता नहीं है कितना कट है, क्या है, किस कैटेगरी के कितने बच्चे।
तो आपको परेशानी में डाला जा रहा है, तो मैं आपको सपोर्ट यहाँ कर रहा हूँ। Please wait for the official result, wait for the official cut off, wait for the official consolidated result list from JKSSB की तरफ से जब आएगी तो उसका वेट करें। बाकी मेरी तरफ से तो सबको ऑल दी बेस्ट। तो मैं यही कहूँगा कि जो आपकी मेहनत है वो रंग ज़रूर लाएगी, आज नहीं तो कल कभी ना कभी वो रंग लाएगी। अगर आपका स्कोर अच्छा है और आपको पता है कि मैं सेलेक्ट हूँ तो भी आपको मेरी तरफ से बहुत बहुत मुबारक, कंग्रेचुलेशंस। जिनका अच्छा स्कोर नहीं है वो दिल ना छोटा करें अपना, बल्कि और तैयारी करें और एक्सपेक्टेशंस के साथ, इस होप और उम्मीद के साथ कि आज मेरा दिन नहीं था, कल मेरा दिन हो सकता है। मैं अपनी तरफ से बेस्ट दूं तो मेरा बेस्ट जो मैं दूंगा उसका फल मुझे ज़रूर मिल के रहेगा। तो मैं यहाँ पे आपको कह रहा हूँ GOD BLESS YOU ALL, इसलिए भी कह रहा हूँ कि रिज़ल्ट जो भी होगा, मौका अभी और है, उम्मीद अभी और है, होप अभी और है, अभी कुछ सब कुछ ख़त्म नहीं हुआ। तो मैं यहाँ आपके लिए एक इंकरेजिंग वीडियो लेके आया था कि जो भी परेशान बच्चे हैं उनको मैं ये बता दूं कि आप इस चीज़ पे ना फोकस करें कि कट ऑफ कितना जाएगा, किसका कितना स्कोर है। अपने दोस्तों से 10 से आपने पूछ दिया, 50 से पूछ लिया, इधर से उधर से, अभी किस 20 के 20 डिस्ट्रिक्ट्स में आप बात नहीं कर पाओगे, चौदह के चौदह हज़ार बच्चों से आप बात नहीं कर पाओगे, तो क्यों इतना परेशान होना है। जस्ट आपने अपना रिटन टेस्ट दे दिया, रिजल्ट आपने देख दिया, आपका स्कोर बन चुका है। अगर अच्छा स्कोर है तो अच्छी बात है, आपकी सिलेक्शन हो जाएगी। अगर स्कोर कम है तो वेट करो ताकि आपको पूरी क्लियर इमेज JKSSB दे देगा। अगर बहुत ही ज़्यादा कम स्कोर है और आप टूट चुके हो तो मैं आपको ये भरोसा दे रहा हूँ कि अभी जो है दुनिया ख़त्म नहीं हुई है, अभी कुछ नोटिफिकेशंस का एग्ज़ाम बाकी है, टाइप टेस्ट बाकी है, आप उसके लिए तैयारी करो। तो मेरा ये वीडियो बनाने का मकसद यही था कि जो भी बच्चे इस वक्त एक्सपेक्टेड कट ऑफ सर्च कर रहे हैं, अपने आप को परेशानी में मत डालो। जो आपने रिटन एग्ज़ाम दे दिया है, टाइप टेस्ट दे दिया है, रिज़ल्ट उसका जल्दी ही आ जाएगा। आप वेट करो, सब्र करो, जो भी होगा अच्छा ही होगा। अगर आपका अच्छा स्कोर है तो सिलेक्शन हो जाएगी, अगर कम स्कोर है या इन केस कहीं ऐसा होता है कि नहीं भी होती सिलेक्शन तो घबराने वाली बात नहीं है। अभी भी कुछ नोटिफिकेशंस बाकी हैं जिनका टाइप टेस्ट, जिनका रिटन टेस्ट बाकी है, आप उसके लिए तैयारी करो। और जो आपको लोग परेशान कर रहे हैं कि आपका स्कोर कम है, आपकी इस, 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 ये जो सिलेक्शन जो है बहुत मुश्किल है, तो इसके ऊपर आप बिल्कुल भी फोकस ना करें। टॉपर्स भी कह रहे हैं कि हमें भी पता नहीं था कि हम टॉप करेंगे, उनको अब, अब ये मेहनत का फल मिला है, उनको भी वक्त लगा है। मैं जो बात कर रहा हूँ बिल्कुल ऑनेस्ट और रियल जो है रिप्लाई जो जिन्होंने दिया, उन्होंने यही कहा कि हर एक का दिन आता है, आज अगर आपका दिन नहीं था तो कल ज़रूर आएगा।
मेरी तरफ से सबको all the best, God bless you all, my all good wishes are with you. और आप बस JKSSB की ऑफिशियल नोटिफिकेशन कंसोलिडेटेड लिस्ट का इंतज़ार करें। तब तक आप चुप रहें, खामोश रहें और इंतज़ार करें सिर्फ और सिर्फ JKSSB का, क्योंकि JKSSB ही अल्टीमेट है। उन्होंने ही कंसोलिडेटेड लिस्ट बनानी है, किसी इंस्टीट्यूट किसी वीडियो बनाने वाले ने नहीं बनानी है। तो आप अपना आप को परेशानी में मत डालो और अपने आप को खुश रखो। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसको लाइक, शेयर और कमेंट इस पे ज़रूर करना। अगर अभी तक आपने इसको सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब भी करना। God bless you all. Thank you for watching Awaken Brains.